कितना अच्छा हो अगर हमें दवाइयाँ ना खानी पड़े, एक निरोगी जीवन हम जी सकें। और ये तभी संभव है अगर हम अपनी शरीर की समय समय पर सफाई करते रहें, शरीर में गंदगी इकट्ठा ना होने दें, तो जिससे आने वाली जो भी बीमारियाँ हैं उनसे हम बच सकते हैं। नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Healthy Indian Kitchen में। आज आपके साथ एक ऐसा घरेलू नुस्खा शेयर कर रहे हैं जिसके इस्तेमाल से आप शरीर में जमा गंदगी को साफ़ कर सकते हैं, लीवर की क्लींजिंग कर सकते हैं, किडनी का क्लींजिंग कर सकते हैं, आंतों की सफाई कर सकते हैं, हार्ट ब्लॉकेज को खोल सकते हैं, डायबिटीज़ को कंट्रोल में कर सकते हैं, फैटी लीवर से बच सकते हैं। इन सारी दिक्कतों के साथ साथ आप अपनी immunity को बूस्ट कर सकते हैं, ज़िद्दी मोटापे से अगर परेशान हैं तो उसको भी ठीक कर सकते हैं, उसको कम कर सकते हैं। और अगर आप बहुत लंबे समय से स्किन डिसीज़ या खून की खराबी से परेशान हैं तो उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। अगर आज का ये वीडियो आपको ज़रा सा भी काम का लगे तो इसे सभी के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और लाइक ज़रूर किया कीजिए ताकि हमें मोटिवेशन मिले आगे इसी तरीके से और काम करने के लिए। आज के इस नुस्खे को बनाने के लिए हमें ज़रूरत होगी एलोवेरा की। सबसे पहला इंग्रेडिएंट है हमारा एलोवेरा, जो कि बहुत आसानी से आप गमले में उगा सकते हैं, किसी क्यारी में लगा सकते हैं और इसे लगाना भी बेहद आसान है क्योंकि बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत भी इसको नहीं होती है। तो यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे एलोवेरा का। बहुत ही कम मात्रा में लेना है, यानी कि मान के चलिए आपको सिर्फ दो चम्मच इसका जेल चाहिए। तो छोटी कोई लीफ हो तो उनको इस तरीके से साइड से कट करके इसके जेल को निकाल लीजिएगा। एलोवेरा जो है High Cholesterol को कम करने का काम करता है। इसी के साथ अगर बहुत लंबे समय से किसी भी तरह की सूजन से, इन्फेक्शन से, जोड़ों के दर्द से परेशान हैं तो उसमें भी आपको राहत देता है। ये आपकी immunity को बूस्ट करने का काम करता है। अगर बहुत लंबे समय से आप फैटी लीवर की समस्या से परेशान हैं तो उसमें भी ये आपको छुटकारा दिलाता है। अगर आप एलोवेरा का इस्तेमाल करते हैं तो इसमें बहुत सारे ऐसे पोषक तत्व हैं जो कि हमारे शरीर को फ़ायदा देते हैं। जैसे कि इसके अंदर पाया जाते हैं विटामिन ए होता है, विटामिन सी होता है, विटामिन ई पाया जाता है, फॉलिक एसिड्स होते हैं, कॉलिन पाया जाता है, विटामिन बी होता है, विटामिन बी टू होता है, बी थ्री होता है और बी सिक्स भी पाया जाता है। इसी के साथ इसमें बहुत सारे लगभग 20 प्रकार के मिनरल्स पाए जाते हैं जिनमें कि calcium, magnesium, zinc, chromium, selenium, sodium, iron, potassium, copper, manganese, इतने सारे पोषक तत्व इसमें शामिल हैं। तो जब आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो शरीर को फिर मल्टीविटामिन खाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आपके शरीर में सारी वो चीज़ें अवेलेबल रहती हैं जिससे हम एक हेल्दी जीवन जी सकते हैं। तो सामने आप देख रहे हैं मैंने इसके जेल को निकाल लिया है। निकालना बेहद आसान है। इसके लिए कुछ लोग सवाल करेंगे कि आप मार्केट वाले जेल का इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं, इसके लिए फ्रेश एलोवेरा जेल का ही इस्तेमाल करना है। तो आपने यहाँ पर लगभग दो चम्मच एलोवेरा जेल को मिक्सी के जार में डाल देना है।
इसके बाद यहाँ पर हम कुछ हर्ब्स का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ अजवाइन की पत्तियाँ। ये बहुत आसानी से अजवाइन के पेड़ को भी आप गमले में उगा सकते हैं। अगर ये आपके पास यहाँ पर ना हो और आपका यूरिक एसिड बढ़ा हुआ हो और ये जोड़ों में दर्द की दिक्कत हो, तो ऐसे में यहाँ पर आप कुछ दाने अजवाइन के डाल लीजिएगा। हालांकि इसका इस्तेमाल करते हैं तो फ़ायदे ज़्यादा मिलते हैं। ये आपके शरीर को डिटॉक्स करने के साथ-साथ जोड़ों के दर्द में भी आपको बेहद राहत देती है। अजवाइन के अंदर एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं। इसमें एनाल्जेसिक तत्व होते हैं जो शरीर से सूजन और दर्द को कम करने का काम करते हैं। अगर बहुत लंबे समय से आप स्किन डिसीज़ से परेशान हैं, खून की खराबी से परेशान हैं या ज़िद्दी मोटापे से, तो ऐसे में आपको अजवाइन का सेवन ज़रूर करना चाहिए। ये यूरिक एसिड को कंट्रोल करने का काम भी करती है। अगली जो चीज़ आपने यहाँ पर लेनी है वो है अमरूद के पत्ते। तीन से चार ताज़े अमरूद के पत्ते यहाँ पर आपने इस्तेमाल करने हैं। ये High Cholesterol को कम करने का काम करते हैं, लीवर के लिए बहुत अच्छे होते हैं, फेफड़ों को मजबूत बनाने का काम करते हैं। और इसी के साथ अगर आप इनका इस्तेमाल करते हैं तो आपका शरीर, आंतें बहुत अच्छे से साफ़ होती हैं। गंदगी जितनी भी शरीर में जमा होती है उसको बाहर निकालने के लिए अमरूद के पत्ते, जामुन के पत्ते, यहाँ पर आपके आसपास जो भी जिस तरह के भी पत्ते ऐसे हों जैसे नीम के पत्ते हैं जिनका यूज़ किया जा सकता है, उन्हें ज़रूर डालिएगा इसमें। अगली जो चीज़ आपने यहाँ पर इस्तेमाल करनी है, या तो आप ताज़े तुलसी के पत्ते डाल सकते हैं, या फिर अगर आपको गुर्दे से रिलेटेड कोई समस्या है, सूजन की दिक्कत है गुर्दे में, या मूत्र जो है बहुत ज़्यादा रुक रुक कर आता है या उसमें जलन होती है, तो ऐसे में आप इसमें तुलसी की मंजरी को डालिएगा, ये आपको बेहद लाभ देती है। बस एक छोटा चम्मच आपने मंजरी यहाँ पर डाल देनी है। बहुत फ़ायदेमंद है, शरीर की सूजन को कम करती है, हड्डियों के बुखार को ठीक करती है। अगली जो चीज़ आपने इस्तेमाल करनी है वो है कच्ची हल्दी। इसकी जगह पर आप पाउडर हल्दी का इस्तेमाल नहीं कीजिएगा, अगर ये नहीं है तो कोई बात नहीं, स्किप कर सकते हैं। कच्ची हल्दी के अंदर जो एंटीऑक्सीडेंट होते हैं वो पाउडर हल्दी से कई गुना ज़्यादा होते हैं और ये हमारे शरीर से सूजन, दर्द को कम करने के साथ-साथ ये एंटी कैंसर भी होती है, कैंसर सेल्स को मारने का काम करती है। गठिया के रोगियों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, बॉडी को डिटॉक्स करने का काम करती है, हार्ट ब्लॉकेज को खोलने का काम करती है, आंतों को मजबूती देने का काम करती है। तो आधा इंच के लगभग आपने यहाँ पर कच्ची हल्दी डाल देनी है। अगली जो चीज़ आप यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे वो है यहाँ पर अदरक, जो कि सभी के किचन में बहुत आसानी से अवेलेबल रहता है। ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है और इसमें एनाल्जेसिक तत्व भी होते हैं। ये शरीर से सूजन, दर्द को कम करता है और साथ ही साथ इन्फेक्शंस को भी शरीर से दूर रखता है। तो आधा इंच यहाँ पर आपने काट करके डाल देना है अदरक। अगली जो चीज़ इस्तेमाल करने वाले हैं ये आपके लिए बेहद ही फ़ायदेमंद है। मैं पहले भी कई बार बता चुकी हूँ, अगर आप रोज़ाना सुबह खाली पेट दो पत्तियाँ मात्र सदाबहार की चबाकर खा लें तो इससे बॉडी बहुत अच्छे से डिटॉक्स होती है और डायबिटीज़ के रोगियों को बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलते हैं। लीवर हेल्दी रहता है, किडनी हेल्दी रहती है अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर आपने लगभग चार या पाँच पत्तियाँ डाल देनी है सदाबहार की, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसके पेड़ को आप बहुत आसानी से गमले में उगा सकते हैं और बहुत ही देखने में भी अच्छा लगता है, इस पर बहुत ही अच्छे फूल भी आते हैं। तो ये फ़ायदे भी देता है और खूबसूरती भी बढ़ाता है घर की।
अगली जो चीज़ आप यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे वो भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, गठिया के रोगियों के लिए बहुत अच्छी है। यहाँ पर आप एक सूखा पत्ता या ताज़ा पत्ता हर सिंगार का इस्तेमाल करेंगे। मेरे पास इस समय सूखा पत्ता है तो मैं एक पत्ता हर सिंगार का यहाँ पर डाल रही हूँ। ये जोड़ों के दर्द के लिए, High Cholesterol के लिए, गठिया के रोगियों के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। और सर्दियों में ये बहुत आम समस्या है कि ऐसा जूस जब भी हम पीते हैं गले में दिक्कत होती है, कफ बनने लगता है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप डालेंगे तो कफ नहीं बनेगा। साथ में जोड़ों में दर्द बहुत रहता है सर्दियों में, तो वो दिक्कत भी ये दूर कर देता है। तो यहाँ पर अब थोड़ी मात्रा में आपने पहले पानी डाल देना है और अच्छे से पीस लेंगे। इसके बाद थोड़ा और पानी डालकर एक बार और घुमा लीजिएगा। इसका बिल्कुल बारीक आपने पेस्ट बना करके तैयार कर लेना है। तो सामने आप देख रहे हैं मैंने इसमें थोड़ी मात्रा में पानी डाल दिया है और इसके बाद अब इसको अच्छे से पीस करके हम तैयार करेंगे। तो ये देखिए अच्छे से मैंने इसे पीस करके तैयार कर लिया है। आपका बहुत ही बढ़िया डिटॉक्स जूस बन करके तैयार हो गया है, जिसे मात्र आपने हफ्ते में एक बार या महीने में आप पंद्रह दिन में तीन दिन के लिए लगातार इस्तेमाल कीजिएगा। आपकी बॉडी बहुत अच्छे से डिटॉक्स होती है, आंतों में जमा गंदगी साफ़ होती है, कब्जियत दूर होती है, जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है, डायबिटीज़ कंट्रोल में आता है, खून साफ़ होता है, ज़िद्दी मोटापा कम होता है, आँखों की रोशनी बढ़ती है। और इसके जितने भी मैं फ़ायदे बताऊं वो कम ही कम है, क्योंकि ये हमारे शरीर के लिए बिल्कुल संजीवनी बूटी की तरह काम करता है। शरीर में जमा जितनी भी गंदगी है उसको निकालने का काम करता है, यानी कि आप इसे बहुत आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ी मात्रा में या तो शहद मिक्स कर सकते हैं, बहुत ही कम मात्रा में, ध्यान रखिएगा। अब वैसे अगर नहीं करेंगे तो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। अगर आपको मैं बताऊं कि अगर आप इसका महीने में तीन दिन के लिए लगातार इस्तेमाल कर लेते हैं या पंद्रह दिन में तीन दिन के लिए या हफ्ते में एक बार, तो आपका शरीर अच्छे से साफ़ रहता है, आपको कोई भी बीमारी आपके पास तक नहीं आएगी और बॉडी बहुत अच्छे से काम करती है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो वीडियो आपको आज का ये अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा सभी के साथ में, ताकि सभी को इसका फ़ायदा मिले। आप चाहें तो हमें ज्वाइन बटन के ऊपर क्लिक करके ज्वाइन भी कर सकते हैं, हमारे इस चैनल के मेंबर्स बन सकते हैं। इसके लिए आपको बहुत सारी ऐसी बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, जैसे कि महीने में आपको एक बार डिटॉक्स प्लान मिलेगा तीन दिन का, जिसको आप बिल्कुल फ्री में ले सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो सभी के साथ शेयर कीजिएगा। Stay healthy, stay happy, bye bye.